मध्य प्रदेश में विधानसभा चुनाव होने हैं, इसलिए कांग्रेस पार्टी अभी से चुनाव की तैयारियों में जुट गई है। इस साल के आखिरी में विधानसभा चुनाव होने हैं। इसी के चलते कांग्रेस की राष्ट्रीय महासचिव priyanka gandhi vadra सोमवार को मध्य प्रदेश के जबलपुर से चुनावी अभियान की शुरुआत करेंगी। इस अभियान को लेकर कांग्रेस के एक नेता ने बताया है कि प्रियंका वाड्रा नर्मदा नदी की पूजा अर्चना करने के बाद बारह जून को जबलपुर में रोड शो करेंगी। इस दौरान वह एक रैली के माध्यम से विधानसभा चुनाव प्रचार अभियान की शुरुआत करेंगी। आपको बता दें, कांग्रेस के लिए जबलपुर बहुत ही ज़रूरी है क्योंकि ये मध्य प्रदेश का सबसे बड़ा शहर है और यहाँ सबसे ज़्यादा वोट हैं। इस क्षेत्र में कांग्रेस ने साल दो हज़ार अठारह में हुए विधानसभा चुनाव में अनुसूचित जनजाति के लिए आरक्षित तेरह में से ग्यारह सीटों पर जीत हासिल की थी। इस दौरान भाजपा को सिर्फ दो सीटें ही मिली थी। वहीं कांग्रेस की इस रैली को लेकर दावा किया जा रहा है कि इस रैली में दो लाख से ज़्यादा लोग शामिल हो सकते हैं। इसी के साथ priyanka gandhi rally स्थल के रास्ते में मौजूद रानी दुर्गावती की एक प्रतिमा पर माल्यार्पण करेंगी। ये वही रानी है जिन्होंने मुगलों से लड़ते हुए शहादत प्राप्त की थी। कांग्रेस नेता ने दावा किया है कि इसी रैली में कम से कम दो लाख से ज़्यादा लोग शामिल होंगे। इससे साफ है कि कांग्रेस इस बार चुनाव में शानदार प्रदर्शन करने की तैयारी कर रही है। खबर यहीं तक थी। इसी के साथ देश और दुनिया की तमाम खबरों को जानने के लिए आप देखते रहिए punjab kesari dot com.